हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel Himachal Pradesh online study point पर। दोस्तों सभी को भाई गुड मॉर्निंग, राधे राधे। दोस्तों कल मैंने वही वीडियो अपलोड कर दी थी एचपी पुलिस के रिगार्डिंग। दोस्तों बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस आई सभी कैंडिडेट्स की, बहुत सारे कमेंट भी आए कि सर ऐसी वीडियोस बनाइए जो कि हेल्पफुल रहें, ठीक है, और भी सेक्शन भी इंक्लूड करें। तो दोस्तों बिल्कुल और भी सेक्शन भी इंक्लूड किए जाएंगे, मॉक टेस्ट भी लगाए जाएंगे। आपने सिंपली वीडियो को भाई लाइक ज़रूर करना है, साथ में दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है ताकि जब भी इस चैनल पर भाई न्यू वीडियो आएगी तो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों रोज़ सुबह को भाई सात बजे आप लोगों को भाई वीडियो मिल जाया करेगी, तो आप लोगों ने भाई चैनल से जुड़े रहना है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज की ज़बरदस्त वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज की क्लास का भी फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन रहेगा। दोस्तों परवाणु जो औद्योगिक क्षेत्र है वो भी किसके लिए प्रसिद्ध है? आप लोगों ने भाई नाम तो सुना होगा सोलन में। सोलन जो हिमाचल प्रदेश का भी डिस्ट्रिक्ट है, बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल एरिया है, तो वहाँ पर एक जगह है परवाणु, ठीक है, वो किस लिए भी प्रसिद्ध रहेगा? इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल, टेक्सटाइल या फिर लाइट इंजीनियरिंग। दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पर भी ऑप्शंस को देख लिया है, तो सभी कैंडिडेट्स ने भाई अपने आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर देने हैं, ठीक है। इससे आप लोगों की भाई नॉलेज चेक होगी, ठीक है, कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है, और एक कंपटीशन की भावना भी उत्पन्न ज़रूर होगी। तो ऑप्शन नंबर डी जिन भी कैंडिडेट्स ने भाई आंसर दिया है लाइट इंजीनियरिंग। दोस्तों जो परवाणु है ये लाइट इंजीनियरिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध माना जाता है, ठीक है। सोलन है वो इंडस्ट्रियल इलाका है, ठीक है। अगर बात की जाए भाई हिमाचल प्रदेश की मशरूम सिटी, ठीक है, मशरूम सिटी के नाम से भाई किस सिटी को जाना जाता है? सिंपली कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने भी आंसर बताना है कि मशरूम सिटी के नाम से कौन से डिस्ट्रिक्ट को या फिर सिटी को जाना जाता है। नेक्स्ट नंबर का भी क्वेश्चन रहेगा, सुप्रसिद्ध मुगल जो कालीन संगीत के तानसेन थे उनके शिष्य भाई कौन थे? तानसेन किसके शिष्य थे? आप लोगों ने भी बताना है। जो तानसेन थे वो किसके शिष्य थे? हरिदास, कैफी खान, बैजू बावरा या फिर मोहम्मद शम्स। ठीक है, आप लोगों ने भी यहाँ पर ऑप्शंस को देख लिया है। जिन भी साथियों ने भी आंसर दिया है स्वामी हरिदास, दोस्तों बिल्कुल ही बेहतरीन आंसर है। Option number A is right answer, Swami Haridas is right answer. अगर बात की जाए भाई मुगल काल की तो दोस्तों बाबर, अगर बात की जाए भाई कि मुगल साम्राज्य की स्थापना भी किसने की थी, तो बाबर ने भी इसकी स्थापना की थी। उसके बाद अन्य राजा आए थे, आपको पता होगा, ठीक है, बाबर जिसने कि मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी, ठीक है। पानीपत का फर्स्ट युद्ध भी भाई बाबर ने ही लड़ा था। आप लोगों ने बताना है किस वर्ष, विच ईयर, कि कब पानीपत का युद्ध भाई लड़ा गया था और बाबर के सामने भी कौन था। आप लोगों ने भी कमेंट सेक्शन में जरूर आंसर देना है। नेक्स्ट नंबर का दोस्तों क्वेश्चन देखने से पहले मैं आप लोगों को भी बता देता हूं दोस्तों, प्लेलिस्ट हमारे चैनल की भी प्लेलिस्ट है, यहाँ पर आई बटन पर शो हो रही होगी। आप लोगों ने भी सभी वीडियोस वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, बहुत ही हेल्पफुल क्लासेस रहेंगी, ठीक है। क्वेश्चन रहेगा भाई संविधान, माफ़ कीजिए, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसको मैं लेकर रहूँगा, ये किसने कहा था? अरविंदो घोष, बिपिन चंद्रपाल, दादा भाई नौरोजी या फिर बाल गंगाधर तिलक। दोस्तों अगर बात की जाए भाई इन्हीं शब्दों को, तो भाई ये शब्द कहे गए थे हमारे देश के जो महत्वपूर्ण नेता थे, बहुत ही बड़े नेता थे, बाल गंगाधर तिलक जी, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा। दोस्तों बात की जाए भाई दादा भाई नौरोजी जी की, तो ये इन्हें वृद्धो पुरुष यानी कि ओल्ड मैन दोस्तों कहा जाता है, वृद्धो पुरुष, ओल्ड मैन। अगर बात की जाए भाई आयरन मैन यानी कि जो लोह पुरुष, लोह पुरुष के भाई नाम से जाना जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को, ठीक है, जिनकी दोस्तों गुजरात में एक सौ बयासी, एक सौ बयासी मीटर ऊंची प्रतिमा भी बनाई गई है, ठीक है। बहुत से जो घूमने वाले लोग होते हैं वो बहुत से देखने के लिए जा रहे हैं। एक सौ बयासी मीटर ऊंची ये प्रतिमा बनाई गई है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की, जो हमारे देश के भाई लौह पुरुष थे, ठीक है। आप लोगों ने ऐसे फैक्ट भाई याद जरूर रखने हैं आपके एग्जाम में, पुलिस के एग्जाम में, फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। फॉरेस्ट गार्ड के भाई एडमिट कार्ड भी आ गए हैं, तो ज़रूर भाई डाउनलोड कर लेने हैं। अगर कुछ प्रॉब्लम आएगी तो आप लोग भाई कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर स्पेशली वीडियो चाहिए तो वो भी प्रोवाइड करा दी जाएगी। दोस्तों नेक्स्ट नंबर का भी क्वेश्चन रहेगा, जो concept of eight fold path form the theme of, आप लोगों ने बताना है जो एट फोल्ड पाथ रहता है यानी कि जो अष्टांगिक मार्ग की अवधारणा किसकी थीम से को बनाती है।
दीपवंश, दिव्यवदन, महापरिवर्तन सूत या फिर धर्मचक्र परिवर्तन सूत। ठीक है, बहुत ही डिफिकल्ट सा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन देखने को बीच बीच में मिल जाते हैं। ठीक है, तो ऐसे ही क्वेश्चन भाई मार्जिन पैदा करते हैं जो कि कट ऑफ, अगर किसी ने आंसर दे दिया तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा, जो आंसर ऐसे क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाएगा वो रह जाएगा। ठीक है, एक दो नंबर की ही बात रहती है, तो वो यहीं से फ़र्क आता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल साथियों राइट आंसर रहेगा, धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र। Option number D is right answer. ठीक है दोस्तों, जो नेक्स्ट नंबर का भी क्वेश्चन रहेगा, आप लोगों ने भी बताना है आंसर, व्यापारिक उपयोग के लिए केसर, केसर भी प्राप्त किया जाता है जो शाल होती है वहाँ से, तने से, पत्तियों से या फिर पुष्पों से। दोस्तों साइंस का, बायो का भी बहुत ही यूनिक सा क्वेश्चन है। ठीक है, जो केसर होता है वो किससे प्राप्त होता है? तो आई होप सो आप लोगों ने भी कमेंट सेक्शन में आंसर लिख दिया होगा। तो जिन भी साथियों ने भी आंसर दिया है ऑप्शन नंबर बी, तने से निकालू डंडा है भाई, क्योंकि बिल्कुल रॉन्ग आंसर है। राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फ्लावर से, पुष्पों से, बिल्कुल भाई राइट आंसर रहेगा option number D is right answer. अब हम बढ़ेंगे भाई नेक्स्ट नंबर के क्वेश्चन की ओर, जो रहेगा भाई निम्न कौन सी नदी एक विभ्रंश घाटी का निर्माण नहीं करती है। ठीक है, गोदावरी, नर्मदी, नर्मदा, ताप्ती या फिर इनमें से कोई नहीं। तो साथियों जिन्होंने भी इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर दिया है ऑप्शन नंबर ए गोदावरी, बिल्कुल सही खेल गए हैं, गोदावरी इज राइट आंसर. जहाँ तक बात की जाए दक्षिण भारत की नदी, दोस्तों नर्मदा सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, दक्षिण भारत की। तो दोस्तों यहीं तक रखेंगे आज की भी क्लास। तो जिन भी कैंडिडेट्स को भी क्लास पसंद आई है ज़रूर लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट तो कर ही देने हैं, तभी कंपटीशन लेवल इंक्रीज़ होगा। बिल्कुल ज़बरदस्त कंटेंट के साथ दोस्तों कल भी वीडियो आएगी, तो ज़रूर आप लोगों ने भी चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ज़बरदस्त कंटेंट के साथ। थैंक यू, वंदे मातरम, जय हिंद साथियों।